हेलो दोस्तों, ऑर्थोपेडिक्स और खासकर ACL की इन्फॉर्मेशन देने वाले चैनल में मैं Dr Naveen Sharma आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, ACL की प्रॉब्लम एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसका सब जगह प्रॉपर इलाज उपलब्ध नहीं है। काफ़ी सारी जगह लोगों को पता ही नहीं चल पाता कि ACL कोई बीमारी है और वो लोग इसके लिए एक्सरसाइज, फिजियोथेरेपी, पट्टा बांधना इस तरह से करते रहते हैं। मुझे भी बार बार फ़ोन करते रहते हैं कि सर हम तो नॉर्मल चल पाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, फिर क्यों ACL का इलाज कराना होता है। दोस्तों, ACL एक ऐसी नस है जो आपको तेज़ भागने दौड़ने में मदद करती है। अगर आपके घुटने में ACL लिगामेंट टूट गया तो आप नॉर्मल तो चल सकते हो, लेकिन रनिंग नहीं कर सकते, स्पोर्ट्स नहीं कर सकते, जिम नहीं कर सकते। यही नहीं, अगर आप लगातार ACL के बिना वाले घुटने पे चलते रहते हो तो फिर मेनिस्कस भी टीयर हो सकता है, कार्टिलेज भी टीयर हो सकती है। आपने देखा होगा काफ़ी सारे लोगों को बहुत कम उम्र में ही नी रिप्लेसमेंट कराना पड़ता है। उसकी वजह यही होती है कि उनके कभी ना कभी ACL टीयर होता है और वो लोग इग्नोर कर देते हैं, धीरे धीरे अपनी एक्टिविटी को चेंज कर लेते हैं, लेकिन फिर कम उम्र में आर्थराइटिस हो जाती है और घुटना बदलवाना पड़ता है। तो ACL का ऑपरेशन न सिर्फ आपको घुटने को बिल्कुल पहले जैसा बना देता है, बल्कि भविष्य में होने वाली आर्थराइटिस से भी आपको बचा लेता है। काफ़ी सारे लोग ये भी सोचते हैं कि सर ये जो ऑपरेशन होगा वो बहुत महंगा है तो हम अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, लेकिन हमारे यहाँ पर जो ऑपरेशन है वो बहुत ही सस्ते में हो जाता है, बहुत ही कम चार्जेज में हो जाता है। बाकी अस्पतालों की तुलना में आधे से भी कम में ये ऑपरेशन हमारे यहाँ उपलब्ध है। आज मेरे साथ एक ऐसे ही फाइटर मौजूद है जो कि बहुत दूर से हमारे पास आए हैं, तो आइए इनकी स्टोरी जानते हैं। आपका नाम क्या है भैया?
जी अभिषेक।
अभिषेक, आप कौन सी जगह के रहने वाले हो?
सर फ्रॉम वाराणसी, बनारस से।
वाराणसी। तो आपको जो लिगामेंट की चोट थी अभिषेक, वो कैसे लग गई थी?
सर फुटबॉल खेल रहे थे, कॉलेज में थे, तो उस वक्त टैकल करते वक्त लग गई थी।
कितने दिन पुरानी बात है अभिषेक ये?
2017-18 की सर बात है।
तो आपको इतने दिन से क्या दिक्कतें आ रही थी और आप इलाज क्यों नहीं करा पा रहे थे?
उस टाइम सर जब चोट लगी तो फिर क्लिनिक में गए, तो वहाँ एक्सरे हुआ और उसमें कुछ ऐसा कुछ निकल के नहीं आया, तो डॉक्टर ने कहा कुछ दवा दी और कुछ एक्सरसाइज बताया, तो आराम तो हो जाता है, लेकिन परमानेंट सॉल्यूशन ये तो है नहीं सर, क्योंकि इसमें नॉर्मल चल फिर लेंगे, लेकिन जब जंप करना होता है या फिर जर्क लगता है जिस जिस भी उसमें, तो फिर दिक्कत होती है, फिर स्लिप हो जाता है घुटना आगे की ओर। फिर बार बार
तो आपको अभिषेक मेरे बारे में इन्फॉर्मेशन कैसे लगी?
यूट्यूब से सर। अब जब प्रॉब्लम थी तो सर सॉल्यूशन सर्च करना था, आसपास सर्च किया, डॉक्टर को दिखाया आसपास, तो उतना कन्विंस नहीं हो रहा था। फिर सर और नेट पे सर्च किया क्या होता है, फिर आपके वीडियो फिर मिले तो सर थोड़ा बहुत अच्छा लगा कि हाँ कोई है सर बता रहा है एक्स्ट्रा इसके बारे में।
काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि सर यूट्यूब पे तो कुछ भी बता दिया जाता है, हो सकता है उस असलियत हो या नहीं हो, तो आपको किस वजह से इतना विश्वास पैदा हो रहा था?
क्योंकि सर एग्जैक्टली जो जो मेरे साथ हो रहा था आपने सर वही नरेट किया अपने वीडियो में, तो थोड़ा बहुत तो डाउट होता है, तो ट्रस्ट तो करना पड़ता है ना सर। तो जितना इतना सब कुछ बताया आपने, तो फिर और दूसरी बात मुझे कन्विंसिंग लगी सर कि जब मैं पहले वहाँ जा रहा था, मतलब किसी और हॉस्पिटल में, तो आप जाएंगे तो पहले तो फ़ीस बता देंगे और कहेंगे कि आप एक दो दिन रुकिए क्योंकि हम वो प्लांट इम्प्लांट जो होता है वो मंगाएंगे। तो इसका मतलब ये आप समझ जाइए कि वो डेली वो करने वाले हैं नहीं, वो कभी कभी करते हैं, तो उनका हाथ उतना सेट होगा या ना होगा कुछ कह नहीं सकते। और लेकिन जब सर आपके यहाँ दिखाएं हम, तो आप तो बस कंडीशन आपके यहाँ यही है कि आप पेट खाली होना चाहिए, आप तो तुरंत कर दें उससे वैसे तो।
हमारे यहाँ तो डेली ही चा, तीन या चार ACL होते ही हैं, तो हमें सामान मंगवाने की कोई ज़रूरत नहीं होती। मुझे लगता है कि इंडिया में इस सामान को यूज़ करने वाले सबसे बड़े कंज्यूमर हम ही हैं। तो अगर कोविड में कहीं और सामान की कमी होती भी है तो कंपनी ये इंश्योर करती है कि हमारे यहाँ तो सामान हमेशा वो अवेलेबल कराते ही हैं। कोविड टाइम में कई जगह दोस्तों स्क्रू के साइजेस में प्रॉब्लम आई थी, लेकिन क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा हाई वॉल्यूम पे उस सामानों को यूज़ करते हैं तो कंपनी हम लोगों को एकदम से नाराज़ भी नहीं करती। तो आप ये बताइए कि आपका यहाँ का एक्सपीरियंस कैसा रहा? काफ़ी लोग सोचते हैं कि सर हम आ जाते हैं, बड़े-बड़े वादे कर दिए जाते हैं, लेकिन असलियत कुछ और निकलती है। आपका यहाँ का जो एक्सपीरियंस था वो कैसा था?
नहीं, जैसा एक्सपेक्टेड था वीडियो में जैसा सर ने बताया था वैसा ही था। अ, अच्छा था ओवरऑल। अब आगे की जर्नी शेयर करेंगे बाद में सर।
काफ़ी सारे लोग ये भी बोलते हैं कि सर ऑपरेशन के दौरान कितना दर्द होगा, इस डर के मारे हम ऑपरेशन नहीं कराते। हो सकता है आप जो वीडियो बनाते हैं तब तो लोगों को रटवा देते हो और फिर बाद में असलियत कुछ और होती हो। आपको कितना दर्द हुआ ऑपरेशन में?
शुरुआत के जब फर्स्ट डे दर्द हुआ था, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे पेन स्लो हो गया। अब तो अभी खड़े हैं तो अभी तो नहीं हो रहा है।
अगर बनारस के और उसके आसपास के राज्यों के आसपास के ज़िलों के लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, उनको ACL टीयर आया है और वो इलाज कराना चाहते हैं, तो आप उनको क्या रिकमेंडेशन करोगे?
ज़रूर सर, एक बार यहाँ विज़िट कर लें, क्योंकि आप उधर सर्च करेंगे, जैसे मैंने बी एच यू में दिखाया था, वहाँ पे भी कॉस्ट लगभग सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड थी, और प्राइवेट में तो डेढ़ लाख दो लाख वो आराम से बता ही देते हैं। और उसके अलावा एक्सपीरियंस है कि नहीं है, इस वो स्पोर्ट्स में इंजरी में स्पेशलिस्ट है कि नहीं है, तो कुछ खास मुझे रिसर्च में कुछ पता नहीं चला था वहाँ पे। तो यहाँ सर आप पे भरोसा कर सकते हैं सर, ज़रूर आना।
दोस्तों हम अभिषेक को बधाई देते हैं इस जगह के चुनाव के लिए। जैसा कि इन्होंने बताया, अब इनको बार-बार आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम इनको एक्सरसाइज जो है वो वीडियो के द्वारा पहुंचाते रहेंगे और मेरे ख्याल से बहुत ही जल्दी ये फिट हो जाएंगे। जैसे पहले की तरह फुटबॉल खेलते थे वैसे फुटबॉल भी खेल पाएंगे। ठीक है Abhishek, best of luck.
Thank you sir, thank you.
कंधे, घुटने और कूल्हे के संबंधित सभी बीमारियों की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि सारे वीडियोज़ आपको तुरंत मिल जाएं।